Hello guys, welcome back to my channel, so guys, today our topic is phrase तो जैसे कि हम phrase पढ़ रहे थे previous video में भी हमने phrase का meaning पढ़ा था फ्रेस क्या होती है और उसकी कौन-कौन सी kinds है जैसे phrase is a group of word होता है, मैंने आपको previous video में बताया था कि this is a group of word but it does not give us a complete meaning वो हमें complete meaning नहीं देता है phrase जो होता है लेकिन phrase और sentence में एक ही difference है यह जो difference है phrase और difference में वो यह है कि sentence जो होता है वो भी group of words होता है लेकिन वो हमें complete meaning देता है लेकिन phrase जो है that is also group of words but it does not give us complete meaning वो हमें complete meaning नहीं देता किसी भी जो हम बनाते हैं group of words का ठीक है अब उसके बाद phrase का हो गया उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया था कि there are four kinds of phrases, main जो हैं वो four kinds of phrases हैं, जैसे first is your noun phrase, second is your adjective phrase, third is your adverb phrase and fourth one is your prepositional phrase, तो one by one हम इन phrases को discuss करेंगे, आज हम noun phrase और adjective phrase के बारे भी पढ़ेंगे and tomorrow we will discuss about the adverb phrase and prepositional phrase, ओके, first of all we will discuss about the noun phrase, अब देखिए, phrase जो है वो तो group of words ही होगा, अब वो कह रहा है कि noun phrase वो वाला group of words होगा, जो किस की तरह work करेगा, as in noun की तरह work करेगा, ठीक है किसी sentence में, जैसे मैं लिख रही हूँ, noun phrase is a group of words that acts like, जो आपका noun की तरह act करेगा, किसी work करेगा, किसी sentence में, उसी को हम noun phrase कहते हैं, ठीक है, क्योंकि आप noun पता होना चाहिए, noun phrase होने के पता होने के लिए, आपको सबसे पहले, first of all you should know about what is noun, तो noun क्या होता है, noun is a place of a person, place of a person, name of a person, place or thing, that is the noun, ठीक है, किसी भी चीज का नाम हो, किसी भी जगय का नाम हो, that is the noun, उसी हम noun कहते हैं, किसी भी चीज का नाम, किसी भी जगय का नाम, किसी भी इनसान का नाम, परसन का नाम, उसी को हम क्या बोलते हैं, नाम, and there are different kinds of nouns जो मैंने आपको parts of speech में बढ़ाया था अगर आपने वो नहीं समझा होगा तो वो सारी videos मेरे channel पे available है you can also watch these videos ठीक है तो उसमें मैंने सारे nouns जो हैं वो one by one discuss की है kinds, proper noun क्या होते है, common noun क्या होते है concrete क्या होते है, abstract क्या होते है material और collective क्या होते है ठीक है, तो आप उनको अच्छे से पढ़ सकते है और अच्छे से पता कर सकते हैं कि कौन से नाउं का क्या मिनिंग है तो आप ये नाउन है नाउन जो फ्रेस पढ़ रहे हैं तो फ्रेस का अलग से मिनिंग आपको पता चल गया ये उनको forest is a group of words that does not give us complete meaning और नाउन फ्रेस वोगा वो वाला group of words जिसमें वो फ्रेस जो है वो आपका नाउन की तरह प्रेढ्ड करेगा नाउन की तरह आपको behave क्रेगा act करेगा as a function करेगा तो हम अभी example पढ़ेंगे किस तरह से आपको लगेगा कि वो नाउन की तरह आपका एक्ट करेगा ठीक है अग्जेम्पल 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 किस लिए मना किया अंसर देने के लिए क्वेश्चन का आप देखे आप बोर होंगे इसमें नाउन नहीं है तो प्रनाउन है तो बेटा जो आपके noun की जगा पर यो भी words use होते है न प्रेनाउंस तो आप उसको noun phrase की pronoun phrase कोई चीज नहीं है आपका noun phrase ही है और noun के ही अंदर वही words आएंगे जो आपके noun की जगा use होते है जैसे as a pronoun भी आप यहां भी use कर सकते है जैसे he है तो यह आपका noun की जगा use होगा यहां एक person का नाम होगा किसी लड़के का नाम होगा तो हमने he use की है आप राम यूज कर सकते है शाम यूज कर सकते है किसी का भी नाम यूज कर सकते है तो he refuses to answer the question वो कह रहा है उसने किस लिए मना कर दिया था question का answer का मतलब देने के लिए वो क्या करता है मना करता है अब देखिए यह क्या है आपका as a pronoun है मतलब as a noun act कर रहा है ठीक है अब refuses आपका क्या है verb है और यह verb किस चीज के बारे में बता रहा है हमें ठीक है अब यह जो verb है यह जो noun है यह हमें, noun के बारे में हमें क्या पता चल रहा है कि वो किस चीज के लिए मना कर रहा है To answer the question And this is your This is your noun phrase यह आपका क्या हो गया Ngown phrase हो गया कैसे? क्योंकि इस चीज से हमें पता चल रहा है कि जो हमारा noun, जो हमारा pronoun है यहाँ पर वो किस चीज को मना कर रहा है actually वो act क्या कर रहा है कि वो to answer the question मतलब question देने के लिए मना करता है answer देने के लिए मना करता है question का so that is the noun phrase to answer the question in this sentence to answer the question is your noun phrase ठीक है यह आपका क्या हो गया noun phrase हो गया जैसे मैं लिखूं तो यह आप लिख भी सकते हैं यहाँ पर noun phrase को जैसे to answer the question आप इसमें जो भी लिखना चाहते है वो लिख सकते हैं ठीक है their fellow mates लिख सकते हैं fellow man लिख सकते हैं जो भी आपकी चोईस है ठीक है अब वो कह रहा है कि good people like to help their fellow man वो अपने जो अपने जो साथी हैं उनकी अच्छे लोग क्या करते हैं अपने जो साथी हैं उनकी मदद करना पसंद करते हैं they like to help their fellow man ठीक है अब वो कह रहा है good people good people कौन से होगे good people कौन होगे बहुत सारे लोगों की बात हो रही है collective group की बात हो रही है good people होगे their fellow man अब नाउं क्या है यहाँ पर good people because they are collective now they pretend the group of people बहुत सारे लोगों की बात हो रही है कि जो भी अच्छे लोग होते हैं तो मतलब सभी अच्छे लोगों की बात हो रही है हम collective की बात कर रही है ठीक है तो वो कह रहा है good people like to help their fellow man वो किसको पसंद help करना पसंद करते हैं अपने fellow man की तो guys यह देखिए good people का जो action हो रहा है वो क्या हो रहा है to help their fellow man अपने fellow man की help करना तो this is the group of words and this is the noun phrase यह आपकी क्या रहेगी noun phrase रहेगी ठीक है तो guys मेरी बात सुनिए अब आप इसको देखिए यह group of words अगर मैं सिर्फ इतना बोलू to help their fellow man तो क्या आप इसका मतलब दूसरों की help करते हैं क्या आप इसका मतलब समझ सकते हैं प्रॉपरली इसका कोई full meaning आपको दे रहे हैं यह जो line है यह जो phrase है यह जो group of words है that doesn't give us a complete meaning नहीं दे रहा है इसलिए आप क्या कर रहे हो इसको यह noun phrase है इसलिए यह phrase के लाता है जब आप इसको sentence में डालोगे तो यह पूरा sentence है तो इसलिए जो phrase होता है वो एक part होता है sentence का ही एक part के लाता है तो guys this is the noun phrase I hope कि आपको समझ आया होगा कि noun phrase जो है वो क्या होता है तो noun phrase क्या होता है एक बार फिट से repeat कर लेते हैं noun phrase is a group of words that act like a noun in the sentence जो आपके noun की तरह act करता है किसी sentence में that is the noun phrase और यह मैंने आपको examples दी है I hope guys कि आप समझ गे होंगे कि noun phrase क्या होता है और किस तरह से कौन से group of words जो है वो act करते है as a noun phrase तो next guys first हमारी होगी है तो next हम discuss करेंगे adjective phrase ठीक है next हम किसको discuss करेंगे adjective phrase को अब देखें noun phrase वो थी जो आपका किस तरह से act करती थी function करती थी as a noun और adjective phrase वो वाले group of words होंगे जो that act the that works as a adjective in the sentence जो किस की तरह work करेंगे work as an adjective work किस की तरह करेंगे as an adjective in the sentence वो क्या work करेंगे आपका as an adjective adjective phrase में होगा तो adjective की तरह behave करेंगे लेकिन अगर वो noun phrase है तो वो noun की तरह act करेंगे ठीक है अब हम इसकी वो discuss करेंगे कि कैसे आपको पता चलेगा adjective phrase क्या होता है adjective phrase पता करने के लिए first of all you should know about what is adjective adjective क्या होता है adjective tells us the quality मतलब quality बताता है हमारे जैसे आप हिंदी में बोलते है विशेशन ठीक है जैसे noun या प्रेनाउन की tells us the quality of a noun नाउन और प्रेनाउन आपकी अंसरंग्या या सरबनाम की विशेश तक बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते है adjective कहते है तो वही में adjective यहां बोल्डरी सबसे पहले आपको adjective पता होना चाहिए adjective क्या होता है adjective होता है adjective are those words which tells us about the quality of the noun और प्रेनाउन ठीक है अब adjective आपको पता चल गया phrase आपको लग से पता है वो वाले words जो आपके act करते है जो ग्रुपा word होता है जो हमें complete meaning नहीं देते लेकिन adjective phrase में वो as adjective ग्रुपा जो word होगा वो as adjective work करेंगे ठीक है तो अभी हम इसके discipline करेंगे ओके तो अब हम इसकी one by one example देख लेते हैं कुण कुण से आएगी जैसे आप adjective आप समझ गे ना कि adjective phrase में आपका जो phrase होगी वो आपकी adjective की तरह behave करेगी ठीक है जैसे शी हैज एज अ highly successful career उसका क्या है एक कैसा करियर था एक successful career था ठीक है शी है ज़ै ई हाइजी successful career उसका जो career था वो कैसा था successful था ठीक है अब काईस देखिए अब उसका जो करियर था यह क्या है आपका as noun है ना आप adjective जो है वो किसकी quality उसका जो करीयर वो कैसा था highly तो गाई यह जो है ना, a highly successful career this is your adjective phrase, क्यों? क्योंकि successful आपका क्या है? adjective है, आपका career आपका क्या है? as a no, वो norm भाजाते है कि कैसा career है, ठीक है? तो she आपका प्रनाउन है, she के बारे में हमें बता रहा है कि उसका career जो था वो कैसा था? as a highly successful career था, तो यहीं जो है यह जो group of words है highly successful career, तो that tells us about the quality of a girl quality of a girl जब girl हो सकती है, female हो सकती है किसी की भी आप हमें quality बता रहा है और यह आपका adjective शो कर रहा है ठीक है, तो this is your adjective रेस, इसलिए यह आपका क्या हो गया adjective adjective phrase, चीक है, तो guys कहीं कहीं बाद जैसे आप बोलते हो जैसे मैं, जैसे कोई चीज बनी है ठीक है, आप यह लिखते है a wooden hat यह क्या है आपका a wooden hat, this is your adjective, a wooden hat आपका adjective है, लेकिन इसी को अगर मैं ऐसे बना दूँ a hat made of wood, तो made of wood is your adjective phrase, ठीक है, यह आपका क्या हो जाता है adjective phrase हो जाता है, वो किस से बनी है made of wood से, ठीक है तो यह आपका adjective phrase इसी तरह से हो जाता है तो guys, यह आपकी एक example होगी जो आपका adjective की बताई, यह ऐसे आपका adjective है और यह आपका adjective phrase है, मैं इसकी एक और example आपको दे देती हूँ आप कोई भी examples देख सकते हैं, बहुत सारी examples इसकी होँगी, ठीक है लिखो the lady ठीक है, वो क्या कह रहा है, the lady जिसने क्या किया है, the lady wearing a sari is my mother वो वाली lady, first of all, यह lady क्या है आपका noun होगी, हम किसी lady की बात कर रहे है यह आपका common noun होगी, lady में तो कोई भी lady आ सकती है, ठीक है the lady जिसने क्या wear किया, एक sari wear की है, वो क्या है, मेरी mother है अब देखो, अब आपको बताया जा रहा है कि उसने wear क्या किया है, उसकी quality क्या है wearing a sari, जिसने sari पहनी है, वो क्या है, आप sari का color भी लिख सकते है red sari लिख सकते है, pink sari लिख सकते है, yellow जैसे भी आपकी choice होगी क्योंकि वो आपका क्या होगा, adjective, यहाँ पर अगर color mention करेंगे तो adjective शो करेंगा, ठीक है तो wearing a red sari is my mother, वो कह रहा है, वो वाली lady जिसने क्या wear किया है, एक red sari wear किया है, वो मेरी mother है अब देखिए, lady मेरी mother है, लेकिन कौन सी, who is wearing a red sari, जिसने red sari पहनी हुई है, ठीक है, अगर मैं सिर्फ इतना सा लिखो देऊ, the lady is my mother कि वो जो lady है, वो मेरी mother है, तो यह भी आपका, this lady is my mother, यह जो lady है, यह मेरी mother है, तो यह sentence भी आपका complete है लेकिन आपका adjective phrase नहीं indicate कर रहा, लेकिन अगर हम लिखेंगे, the lady wearing a red sari is by mother, वो वाली lady जिसने red sari wear कि हुई है, वो क्या है मेरी mother है तो guys, यह आज हमारा discuss हो गया adjective phrase and आपका noun phrase, तो I hope कि आप समझ गे होंगे adjective phrase क्या है, noun phrase क्या है, तो tomorrow we will discuss about the adverb phrase and prepositional phrase तो कल guys, पहले हम इसकी exercise discuss कर लेंगे noun phrase और adjective phrase में, फिर next day पे हम next वाली जो दो phrases का है, उसको discuss कर लेंगे, ताकि आपको अच्छे से पता चल जाए कि phrase की feeling the blanks हम किस तरह से feel करेंगे, और कौन सी phrase कैसे होती है, I hope कि आप अच्छे से पढ़ेंगे इसको adjective phrase और noun phrase को, अगर if you have any query, so please comment in the comment box, okay guys, thank you guys for watching my video, okay friends, thanks for watching my video, if you like my video, then please like, share and subscribe my channel,